हेलो एवरीबॉडी, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं उसमें हम कवर करेंगे nationality, इमिग्रेंट्स, रेफ्यूजीज़ और internally displaced persons को। जो वर्ड है nationality उसे डिफाइन किया गया है चार्ल्स जी फैनविक के द्वारा। उनकी माने तो nationality एक ऐसा बॉन्ड है जो कि यूनाइट करता है एक व्यक्ति को एक स्टेट से। Nationality का मतलब होता है व्यक्ति को एक पर्टिकुलर स्टेट में मेंबरशिप मिलना। Nationality प्राप्त व्यक्ति स्टेट से प्रोटेक्शन को क्लेम कर सकता है। साथ ही साथ जो भी स्टेट के द्वारा बताए गए ऑब्लिगेशंस हैं, इस व्यक्ति को वो ऑब्लिगेशंस मानने पड़ते हैं। Article 15 of Universal Declaration of Human Rights UDHR बताता है कि हर एक व्यक्ति को अधिकार है nationality का, इसलिए ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होना चाहिए जिसके पास में nationality ना हो और किसी भी व्यक्ति से nationality बदलने का अधिकार छीना नहीं जाना चाहिए। Modes of acquiring nationality. Nationality acquire करने के पांच तरीके होते हैं। अगर कोई व्यक्ति किसी टेरिटरी में पैदा हुआ है तो ये माना जाता है कि उसके पास उस टेरिटरी की nationality है। इस प्रिंसिपल को जस सोली कहा जाता है। जस सैंगुइनस एक ऐसा प्रिंसिपल है जिसके द्वारा nationality को डिटरमाइन किया जाता है ये देखकर कि दोनों पेरेंट्स या फिर दोनों में से कोई एक पेरेंट कौन से नेशन को बिलोंग करते हैं। दूसरा तरीका है बाय नेचुरलाइजेशन। इसमें आता है कि या तो आप शादी करके nationality को गेन करें या फिर कोई व्यक्ति लेजिटिमेशन के द्वारा nationality प्राप्त करे। लेजिटिमेशन एक लीगल कॉन्सेप्ट है जो कि फादर चाइल्ड रिलेशनशिप को बताता है। यहाँ पर जो चाइल्ड ऐसा है जो कि शादी के बिना पैदा हुआ है और जो चाइल्ड ऐसा है जो कि शादी के बाद पैदा हुआ है, दोनों को एक बराबर माना जाता है। एक नया डोमिसाइल प्राप्त करके अगर व्यक्ति अपॉइंट होता है एज अ गवर्नमेंट ऑफिशियल या फिर अगर उसे स्टेट के द्वारा परमिट किया जाता है तो। तीसरा तरीका है nationality प्राप्त करने का रिजम्पशन। रिजम्पशन के द्वारा व्यक्ति अपनी खोई हुई nationality को वापस पा सकता है। इसके लिए यहाँ पर कुछ कंडीशंस होती हैं, उन कंडीशंस का फुलफिल किया जाना ज़रूरी होता है। Nationality प्राप्त करने का अगला तरीका है सब्जुगेशन। एग्जाम्पल के लिए आगे चलकर पाकिस्तान और भारत दोबारा एक हो जाते हैं तो यहाँ पर पाकिस्तान के जितने भी सिटीजन्स हैं वो ऑटोमेटिकली इंडिया के भी सिटीजन्स बन जाएंगे। अगला तरीका है बाय सेशन। अगर एक देश के द्वारा दूसरे देश के किसी राज्य के ऊपर कब्जा कर लिया जाता है तब यहाँ उस राज्य के लोगों को अपने आप नए नेशन की nationality मिल जाएगी। अगला तरीका है बाय ऑप्शन। अगर एक देश बहुत सारे देशों में बिखर जाता है तब यहाँ सिटीजन्स के पास में अधिकार होता है कि उन्हें किस देश की सिटीजनशिप चाहिए। अगला तरीका है बाय रजिस्ट्रेशन। व्यक्ति रजिस्ट्रेशन करवा के भी nationality प्राप्त कर सकता है। Loss of nationality. Nationality loss के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, उनमें से एक है बाय रिलीज। अगर व्यक्ति खुद अप्लाई करता है nationality को छोड़ने के लिए तो यहाँ पर वो अपनी nationality खो देता है।
अगली वजह हो सकती है डेप्राइवेशन। हर स्टेट के अपने अपने रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं। कुछ स्टेट्स ऐसी होती हैं कि अगर उनके रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो ना किया जाए तो वो व्यक्ति से nationality ले लेती है। लॉस ऑफ nationality की एक वजह एक्सपायरेशन भी हो सकती है। अगर आप किसी कंट्री में निर्धारित समय से ज़्यादा रुक जाते हैं तो यहाँ पर आपकी nationality एक्सपायर हो जाती है। एक वजह रेनंसिएशन भी हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति के पास में डबल nationality है तो वो अपनी इच्छा से एक nationality को रिनाउंस कर सकता है। लॉस ऑफ nationality का एक रीज़न ये भी हो सकता है जिसे हम कहते हैं सब्सटीट्यूशन। अगर एक व्यक्ति दूसरे देश के nationality को अक्वायर कर लेता है तो वो अपने आप अपनी पुरानी nationality को लूज़ कर देता है। Statelessness. स्टेटलेस पर्सन एक ऐसा पर्सन होता है जिसके पास में किसी भी देश की nationality नहीं है। इमिग्रेंट्स। लोग अलग-अलग वजह से माइग्रेट करते हैं, जैसे अपनी फैमिली से रीयूनाइट करने के लिए, बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, अगर उनके ह्यूमन राइट्स के साथ में अब्यूज़ हो रहा है तो उस वजह से, और भी अन्य रीजंस हो सकते हैं जिस वजह से लोग माइग्रेट करते हैं। माइग्रेंट्स को भी वही ह्यूमन राइट्स प्रोवाइड की जाती है जैसे कि इंडिविजुअल्स को प्रोवाइड की जाती है। अलग-अलग स्टेट्स अपने हिसाब से माइग्रेंट्स की राइट्स को रोक देती हैं। जैसे बहुत से देशों में माइग्रेंट्स को वोट करने का अधिकार नहीं है और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन का अधिकार नहीं दिया जाता है। Internally displaced people IDPs. IDPs वो लोग होते हैं जिन्हें ज़बरदस्ती उनके देश से निकाला जाता है, पर यहाँ पर वो देश से निकलते नहीं हैं बल्कि देश में ही छुप के रहने लग जाते हैं। IDPs खुद के ही देश में रहते हैं और उसी गवर्नमेंट से प्रोटेक्शन प्राप्त करते हैं, जबकि उसी गवर्नमेंट ने उन्हें ऑर्डर दिया है कि वो देश को छोड़ दें। अक्सर ये सरकार से बचने के लिए ऐसे एरियाज़ में जाकर शिफ्ट हो जाते हैं जहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पहुँचना मुश्किल है। इनकी परिस्थिति विश्व में बहुत दयनीय है। रेफ्यूजी। आर्टिकल 1 1951 यूएन कन्वेंशन के मुताबिक रेफ्यूजी एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसे फोर्स किया जाता है कि वो अपने देश को छोड़ दे। अब इसकी वजह कुछ भी हो सकती है, अत्याचार हो सकता है, वॉर हो सकता है, वायलेंस हो सकता है। रेफ्यूजी एक ऐसा व्यक्ति होता है जिस पर अत्याचार किया जाता है और उसकी वजह कुछ भी हो सकती है, उसकी race, religion, nationality, political opinion या फिर अगर वो किसी पर्टिकुलर सोशल ग्रुप से है। Conditions qualifying to be a refugee. Refugee अपने होम कंट्री से बाहर पाए जाते हैं। उनमें डर पाया जाता है कि उनके साथ में भेदभाव किया जाएगा और उसकी वजह से अत्याचार भी होगा। ये ऐसे लोग हैं जिन्हें खुद के ही नेशन के द्वारा कोई प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं किया जाता है।